आज मैं आपके साथ काले चने से बनने वाले बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ते की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। और इस नाश्ते को बहुत ही कम तेल का यूज़ करके हम बनाएँगे। सिर्फ दो चम्मच तेल में इस नाश्ते को बनाएँगे। काफ़ी ज़्यादा ये टेस्टी भी लगता है। और इसे हम गेहूँ के आटे से बनाएँगे, जो हर कोई आसानी से बना सकता है, क्योंकि गेहूँ का आटा जो है हमारे घर में आसानी से मिल जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक बर्तन में ले ली है दो कप गेहूँ का आटा। आधा छोटी चम्मच नमक डाल देंगे, थोड़ा सा तेल डाल देंगे। एक चम्मच के करीब मैं यहाँ पर अजवाइन हाथों से क्रश करके डाल रही हूँ। थोड़ा सा यहाँ पर करी लिप्स यानी सूखे जो, सूखा जो करी लिप्स होता है, करी पत्ता, इसको मैंने इस तरह से डाल दी है। इसके बाद नॉर्मल पानी डाल करके इसका सॉफ्ट आटा गूंद करके हमें तैयार कर लेना है। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पे आटा गूंद के तैयार कर ली है। एकदम से सॉफ्ट आटा, तेल डालने से बहुत ही सॉफ्ट आटा गूंद के तैयार हो। तो अब इसे हम साइड में रख देंगे और यहाँ पर मैंने एक मिक्सी जार ले ली है। इसमें ले लेंगे एक कप के करीब यहाँ पर भींगे हुए चने को मैं ले रही हूँ। देखिए इसको मैंने रात भर पानी में भिगो दिया था, काफ़ी अच्छे से ये चना जो है फूल चुका है। तो एक कप ले रही हूँ, इसमें डाल देंगे मिक्सी जार में। इसके बाद यहाँ पर आधा चम्मच के करीब यहाँ पर सौंफ और आधा चम्मच जीरा और कुछ यहाँ पर लहसुन की कलियाँ मैंने ले ली है और अदरक के टुकड़े मैंने ले ली है, इसमें डाल देंगे। इसके बाद यहाँ पर डाल देंगे हरी मिर्च, तो तीन से चार यहाँ पर हरी मिर्च डाल देंगे। एक छोटे साइज़ को प्याज डाल देंगे काट के इस तरह से। बस इसको हमें क्या करना है, बिना पानी डाले इसका हमें अच्छा सा पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। ज़रूरत पड़ने पर थोड़ा सा एक दो चम्मच पानी का यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इस बर्तन में पेस्ट को निकाल ली है। अब इसमें कुछ मसाले ऐड कर देंगे। पहले सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ के आलू को मैंने इस तरह से कद्दूकस करके इसमें डाल दी है। इससे बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है, तो इस तरह से डाल देंगे। इसके बाद यहाँ पर कुछ मसाले डाल देंगे। तो मसाले में क्या करेंगे, यहाँ पर आधा चम्मच डाल देंगे भुना हुआ जीरा का पाउडर, आधा छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच डाल देंगे धनिया पाउडर। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा चाट मसाला का पाउडर मैं डाल दे रही हूँ, थोड़ा सा यहाँ पर हल्दी पाउडर डाल देंगे और यहाँ पर बहुत ही कम यहाँ पर हींग डाल देंगे, स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल देंगे। इसके बाद इसके हमें क्या करना क्या है कि इसको अच्छे से हमें चारों तरफ अच्छे से मिला लेना है पूरा, ताकि जो अभी हमने मसाला इसमें डाली है काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाए। इस तरह से हमें इसको मिला लेना है। इसमें हमें ध्यान देने वाली ये बात है कि इसको तुरंत तुरंत हमें बनाना होता है, नहीं तो इसमें से पानी छोड़ने लगता है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर मैंने थोड़ा ज़्यादा ही मैंने आटा ले ली है और आटा को ऐसे रोल करेंगे लोई के जैसा। इसके बाद इसको हमें रोटी के जैसा रोल कर लेना है। एकदम सब पतला नहीं रोल करना है, थोड़ा मोटा ही इसको हमें रखना है। तो इस तरह से थोड़ा सूखा आटा इसमें लगाएंगे, अच्छे से इसको रोल करेंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरह से हमें यहाँ पर रोल कर लेना है। इसको ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है, ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। तो यहाँ पर मैंने बड़ा ही रोटी को रोल कर ली है। अब इसको क्या करना है, हमें कट करना है। तो आप कोई भी कटोरी, ग्लास, किसी भी चीज़ से इसको कट कर सकते हैं।
इस तरह से मैंने इसको ग्लास से काट लिया। अब देख सकते हैं कितना सुंदर सा गोल गोल सा एकदम निकला है। आप चाहें तो कोई भी कटोरी से भी कट कर सकते हैं, नहीं तो रोटी के जैसा रोल करके भी इसे बना सकते हैं। तो इस तरह से अब इसमें क्या करेंगे, एक ऐसे लेंगे जो हमने मसाला बनाई हुई है, जो चने का स्टफिंग तैयार की है, इसमें डालेंगे और धीरे से इसको हमें दबा देना है। बस कुछ करना नहीं है, इस तरह से प्रेस कर देना है। तो इसी तरह से मैंने यहाँ पे सारा बना ली है और इसको हमें स्टीम देना है, इसलिए मैंने यहाँ पर स्टीमर का यूज़ की है, यानी कि छेदा वाला जो प्लेट होता है इसका यूज़ कर रही हूँ मैं। इस तरह से करने के बाद अब यहाँ पर मैंने पानी रख दी है, पानी में उबाल आना शुरू हो गया है, तो बस इसमें इसको डाल देंगे। चार से पाँच मिनट तक इसको हमें स्टीम होने के लिए रख देना है। पाँच मिनट बाद देखिए कुछ इस तरह से हल्का सा पक चुका है, तब इस पर थोड़ा सा तेल लगा देंगे ब्रश के हेल्प से। इसके बाद यहाँ पर जो और भी बचा हुआ है इसमें सब डाल देंगे। इससे क्या होता है, ये बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं और इसे हमें पंद्रह से बीस मिनट तक धीमी आंच पे इसको हमें स्टीम कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर बीस मिनट हो चुका है और मैं यहाँ पे ढक्कन हटा के दिखा रही हूँ, तो काफ़ी अच्छे से ये पक चुका है। तो यहाँ पर गैस बंद कर देंगे और थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो काफ़ी अच्छे से यहाँ पर ठंडा हो चुका है। तो आप चाहें तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं, नहीं तो थोड़ा इसको और भी टेस्टी बना लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें करना क्या है कि मैंने यहाँ पे पैन में थोड़ा सा यहाँ पर दो चम्मच के करीब यहाँ पर तेल डाल देंगे और तेल जैसे ही गर्म हो जाए एक चम्मच डाल देंगे यहाँ पर सरसों और आधा चम्मच डाल देंगे जीरा, एक चम्मच डाल देंगे यहाँ पर वाइट तिल और थोड़ा सा यहाँ पर हल्दी डाल देंगे। अगर आपको तिल पसंद नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। इसके बाद इसको अच्छे से हमें भून लेना है। तो देखिए यहाँ पर भून चुका है और इसको इस तरह से हमें इसमें डाल देना है। और डालने के बाद क्या करेंगे कि इसको बढ़िया सा कलर आने तक इसको हमें भून लेना है, यानी कि फ्राई कर लेना है। तो लगभग हम इसे चार से पाँच मिनट तक इस तरह से मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने से क्या होता है, काफ़ी बढ़िया सा टेस्ट आता है। तो देखिए मैंने यहाँ पे फ्राई कर लिया, एकदम से सुपर टेस्टी ये नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। तो आप इस नाश्ते के को एक बार ज़रूर ट्राई करें और वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। उम्मीद है आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you.